एक सफल और अच्छे निवेशक बनने के लिए दबाइए बेल आइकन को और पाइए अच्छी वाली एडवाइस। ओ हाय, सारे इंटेलिजेंट इन्वेस्टर्स ये मानते हैं कि इक्विटीज इन्वेस्ट करने का सबसे अच्छा एसेट क्लास है। इसीलिए मैं हर साल आपके लिए best mutual funds की लिस्ट लाता हूं ताकि आने वाले न्यू ईयर में आप अपना पैसा बेस्ट फंड्स में लगा सकें। तो पिछले दो सालों में मैंने ये दो वीडियोस बनाए हैं जिन्हें आपने खूब प्यार दिया और मेरे इन वीडियोस के बेसिस पे लाखों लोगों ने इन्वेस्ट किया। तो इसीलिए अब ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हर साल मैं अपना अपडेटेड ओपिनियन और अपडेटेड best mutual funds की लिस्ट आपके लिए लाता रहूं। तो अब मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं 2020 के कुछ ऐसे best mutual funds जिसमें इन्वेस्ट करना आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra. आज हम जानेंगे साल 2020 के best mutual funds. मुझे पता है कि आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि मैं जल्दी से उन फंड्स का नाम बताऊं, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो को किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है। मैं कभी भी इस तरह के वीडियोस किसी स्पॉन्सरशिप या फी को एक्सेप्ट करके नहीं बनाऊंगा। मैं आज जो भी फंड्स आपको बताने जा रहा हूं वो हमारी इन डेप्थ रिसर्च, उस फंड और फंड मैनेजर के ट्रैक रिकॉर्ड और एसेट मैनेजमेंट कंपनी के रेप्यूटेशन, इन सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है और किसी फैक्टर पे नहीं। मैं आज जो कुछ भी हूं वो सब आप लोगों के कारण हूं, इसीलिए मैं आज वही फंड्स बताने वाला हूं जो आपके लिए बिल्कुल सही हो। पिछले साल के लिस्ट के मुकाबले इस साल कुछ नाम बदल गए हैं। उनका सबसे बड़ा कारण है रिक्लासिफिकेशन होना। तो आज जब हम अलग-अलग Mutual Funds डिस्कस करेंगे तो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्यों पिछले साल से वो नाम बदल गए हैं, उसका क्या कारण है और क्या आपको भी इस लिस्ट के हिसाब से अपना इन्वेस्टमेंट चेंज कर लेना चाहिए या नहीं। इस वीडियो में मैं आपको बेस्ट फंड्स की लिस्ट देने वाला हूं category wise. Best tax saving fund, best large cap, best multi cap, best small cap, best mid cap fund. तो अब स्टार्ट करते हैं पहली कैटेगरी से, जो है ELSS या फिर टैक्स सेविंग फंड। तो ये फंड पिछली बार की तरह इस साल भी अनचेंज्ड है और ये रिकमेंडेशन है आदित्य बिरला टैक्स रिलीफ 96। हालांकि ये साल इस फंड के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है, लेकिन वो इसलिए क्योंकि ये उन रेयर ELSS funds में से एक है जो मिड कैप और स्मॉल कैप में भी अच्छा खासा एक्सपोजर लेता है। तो प्रेजेंटली इस फंड का 55% AUM mid cap और स्मॉल कैप स्टॉक्स में है और क्योंकि पिछले एक डेढ़ सालों में मिड कैप और स्मॉल कैप कैटेगरी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, इसलिए ये फंड का परफॉर्मेंस भी पिछले एक साल में इसके glorious history, glorious track record जितना अच्छा नहीं रहा है। लेकिन जैसे जैसे मिड कैप और स्मॉल कैप में रिकवरी आएगी तो ये फंड फिर से ELSS category का लीडर हो सकता है। तो इस साल का रिकमेंडेशन भी टैक्स सेविंग कैटेगरी में है Aditya Birla tax relief 96 fund. Second category है लार्ज कैप की। लार्ज कैप का इस साल रिकमेंडेशन है एक्सिस ब्लू चिप फंड। इस फंड को सिलेक्ट करने के बहुत सारे कारण हैं। पहला, इस फंड ने कंसिस्टेंटली अपने बेंचमार्क को बीट किया है। इसका एक साल का, तीन साल का, पांच साल का परफॉर्मेंस हमेशा अपनी कैटेगरी में टॉप थ्री में से रहा है, तो बहुत कंसिस्टेंटली इसने अपनी कैटेगरी को भी बीट किया है। इसका 0.8% का एक्सपेंस रेशियो डायरेक्ट प्लान में बहुत रीजनेबल और जस्टिफाइड है। इसके लो एक्सपेंस रेशियो के कारण भी ये आपको आफ्टर एक्सपेंस रेशियो वाला रिटर्न काफी अच्छा दे पाता है। तो पांच साल, तीन साल, एक साल के टाइम पीरियड में कंसिस्टेंटली कैटेगरी को बीट करने वाला परफॉर्मेंस, एएमसी का ओवरऑल ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा होना, एक्सपेंस रेशियो का इतना कम होना और लार्ज कैप कैटेगरी में अब काफी कुछ बदल गया है। पिछले साल तक लार्ज कैप फंड सिलेक्ट करते समय यह देखना होता था कि वो फंड सेफ्टी ओरिएंटेड है कि नहीं, क्योंकि कई फंड खुद को कहते थे लार्ज कैप और आउट परफॉर्मेंस के लिए इन्वेस्ट कर देते थे मिड कैप और स्मॉल कैप फंड्स में। तो इन्वेस्टर को लगता था कि वो लार्ज कैप फंड में निवेश कर रहा है, लेकिन उसका काफी पैसा स्मॉल कैप्स में लग जाता था। तो कुछ Mutual Funds एक इन्वेस्टर का पैसा ज्यादा रिस्की जगहों पे लगा देते थे, लेकिन अब सेबी के रिक्लासिफिकेशन के बाद ये चेंज हो गया है। अब एक लार्ज कैप फंड्स को अपना 80% पैसा टॉप 100 कंपनीज में से ही चूज करके लगाना है। तो यानी अब हर Mutual Fund लगभग बराबर रिस्क लेता है। तो अब हम डायरेक्टली ये देख सकते हैं कि कौन सा फंड आउट परफॉर्म कर रहा है। पिछले साल तक लार्ज कैप कैटेगरी में आउट परफॉर्मेंस देखने का ये मतलब होता था कि आप ज्यादा रिस्क ले रहे हो, लेकिन इस साल हर फंड ने बराबर रिस्क लिया, सबका 80% पैसा टॉप 100 स्टॉक्स में लगा। तो इस साल जो फंड ने आउट परफॉर्म किया वो एक्चुअली उसका फंड मैनेजर बहुत बहुत अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि उन्हीं 100 स्टॉक्स में से आपको 30-40 स्टॉक्स पिक करने हैं, लेकिन वो ऐसे 30-40 हों जो बाकी फंड्स के कॉम्बिनेशन से बेटर हों। ये बहुत मुश्किल काम है। फिर भी इस साल Axis blue chip fund large cap funds में नंबर 1 रैंक पे रहा, इसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया और इसी कारण ये है हमारे इस साल का लार्ज कैप फंड का रिकमेंडेशन। अब बात करते हैं मल्टी कैप फंड की, और ये मेरी सबसे फेवरेट कैटेगरी है। मेरा ये मानना है कि हर किसी को अगर कोई एक Mutual Fund कैटेगरी चुननी हो तो उसे मल्टी कैप कैटेगरी ज़रूर चुननी चाहिए, क्योंकि ये वो कैटेगरी है जहां फंड मैनेजर पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जैसे लार्ज कैप कैटेगरी में उसे 100 में से 80 रुपए लार्ज कैप कंपनीज में ही लगाने हैं, लेकिन मल्टी कैप में वो जैसा चाहे वैसा इन्वेस्ट कर सकता है। वो चाहे तो 100 में से 30 रुपए का लार्ज कैप ले, 30 रुपए का मिड कैप ले, 40 रुपए का स्मॉल कैप ले, ये टोटली उस फंड मैनेजर का डिस्क्रिप्शन है। ऐसे में उस फंड मैनेजर को ये पूरा मौका मिलता है कि वो मार्केट में आउट परफॉर्मेंस दे सके और आपको ज़्यादा रिटर्न दे सके। तो इस फ्रीडम, इस फ्लेक्सिबिलिटी के कारण मल्टी कैप कैटेगरी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है।
और 2018, 2019 की ही तरह 2020 की लिस्ट में भी मल्टी कैप रिकमेंडेशन है Parag Parikh long term fund. ये कंसिस्टेंटली एक ऐसा फंड है जो तीनों साल इस लिस्ट में रहा है और उसके कुछ बहुत ज़रूरी कारण हैं। पहला कारण, तीन साल और पाँच साल का परफॉर्मेंस काफ़ी कंसिस्टेंट है। ये अपनी कैटेगरी में दोनों बार टॉप फाइव में रहा। सेकंड, ये एक ऐसा फंड है जो आपको इंटरनेशनल एक्सपोजर भी देता है। 30 से 35 प्रतिशत आपका पैसा फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, आईबीएम जैसी कंपनियों में लगता है, जो किसी नॉर्मल और इंडियन फंड के थ्रू आपको नहीं मिलता। तो इस फंड के साथ आपको मदद मिलती है कि आप India से बाहर अपना पैसा लगा सकें और उसका कोई अलग से आपको टैक्स या अलग से एक्स्ट्रा फी भी नहीं देनी पड़ती। इसके अलावा ये फंड फोकस्ड अप्रोच रखता है, यानी 25-30 से ज़्यादा स्टॉक्स इस फंड में नहीं होते। इस फंड का टर्नओवर काफ़ी कम है, सिर्फ चार परसेंट, यानी ऑन एन एवरेज ये फंड सच में अपने स्टॉक्स को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करता है। अगर इस फंड के पास ऑन एन एवरेज 20-25 स्टॉक्स हैं तो एक साल में ये एक आध स्टॉक ही बदलता है। ऐसा नहीं कि हर साल चर्निंग के नाम पे आपकी पोर्टफोलियो पूरी बदलती रहे। तो ये फंड की तीन खूबियां, इंटरनेशनल एक्सपोजर, फोकस्ड अप्रोच और वैल्यू इन्वेस्टिंग फिलॉसफी, ये तीन चीज़ें इस फंड को मेरा फेवरेट बनाती हैं। तो मल्टी कैप कैटेगरी में इस साल भी रिकमेंडेशन है Parag Parikh long term equity fund. अब बात करते हैं इस साल के मिड कैप फंड की। ओ, इस साल तो कोई मिड कैप रिकमेंडेशन है ही नहीं। इस साल हम रिकमेंड कर रहे हैं स्मॉल कैप फंड। थोड़ा शॉक लगा, अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो थोड़ा शॉकिंग होगा, लेकिन अब रिक्लासिफिकेशन के बाद स्थिति बदल चुकी है। पिछले साल तक स्मॉल कैप फंड्स मुझे बहुत रिस्की लगते थे क्योंकि उनमें लिक्विडिटी क्रंच आता है और अगर बहुत सारा यूएम एक साथ आ जाए तो फंड मैनेजर के पास रिसोर्स कहाँ एलोकेट करो इसकी प्रॉब्लम आती है। लेकिन रिक्लासिफिकेशन के बाद मिड कैप कैटेगरी बड़ी अजीब सी हो गई है। मिड कैप का मतलब है मार्केट कैप वाइज 101 रैंक की कंपनी से लेकर 250th रैंक तक की कंपनियों में ही वो फंड निवेश कर सकता है। यानी भारत की 101 से लेकर 250वीं तक की जो सबसे बड़ी कंपनियां हैं, जो टॉप 100 कंपनियों के बाद बाकी 150 कंपनियां हैं, सिर्फ उन्हीं में मिड कैप फंड्स इन्वेस्ट कर सकते हैं। और भारत में बहुत सारे मिड कैप फंड्स हैं, तो वो सब के पास वही 150 कंपनियों का ब्रैकेट है जिनमें से उन्हें कंपनियां सिलेक्ट करनी है। ऐसे में आउट परफॉर्मेंस बहुत मुश्किल हो जाता है और बहुत ज़्यादा अल्फा जनरेट नहीं हो पाएगा। तो इस रिस्ट्रिक्शन के कारण रिक्लासिफिकेशन के बाद से मुझे मिड कैप कैटेगरी बिल्कुल नहीं पसंद, इसलिए हम उसे स्किप कर रहे हैं। और स्मॉल कैप कैटेगरी को काफ़ी वाइड मैंडेट मिला है। 251st rank market cap wise से लेके जितनी भी कंपनियां लिस्टेड हैं वो सब में स्मॉल कैप फंड इन्वेस्ट कर सकता है। यानी आज एक स्मॉल कैप फंड दो ढाई हज़ार कंपनियों का उसके पास बास्केट है जिसमें से वो सिलेक्ट करके इन्वेस्ट कर सकता है। तो स्मॉल कैप फंड मैनेजर के पास भी काफ़ी वाइड चॉइस है। अब दो ढाई हज़ार कंपनियां हैं उनके पास सिलेक्ट करने के लिए। ऐसे में स्मॉल कैप कैटेगरी में आउट परफॉर्मेंस का चांस अब बहुत ज़्यादा है।
एक और कारण यह है कि स्मॉल कैप्स पिछले दो सालों में काफ़ी गिरे हैं और इस कारण आजकल स्मॉल कैप्स का वैल्यूएशन काफ़ी अट्रैक्टिव है और मुझे लगता है कि अगले एक दो साल स्मॉल कैप फंड्स बहुत अच्छा रिटर्न देने वाले हैं। तो ये सही समय है स्मॉल कैप फंड्स में इन्वेस्ट करने का, क्योंकि पिछले दो तीन साल में गिर गिर के वो बहुत अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे अवेलेबल है। तो इसीलिए इस साल हम मिड कैप ना रिकमेंड करके स्मॉल कैप फंड्स रिकमेंड कर रहे हैं और इस साल का स्मॉल कैप फंड रिकमेंडेशन है एक्सिस स्मॉल कैप फंड। बुरे समय में भी अगर कोई फंड अच्छा परफॉर्म करे तो वो उस एसेट मैनेजमेंट कंपनी, उस फंड मैनेजर और उनके इन्वेस्टिंग फिलॉसफी के लिए बहुत बड़ा थम्स अप है। तो क्योंकि इस फंड ने एडवर्स समय में भी अच्छा परफॉर्म किया, इसीलिए इस फंड को रिकमेंड करना बहुत ज़्यादा ऑब्वियस है। और स्मॉल कैप फंड्स में आज इन्वेस्ट करना बहुत अच्छे टाइम पे एक सस्ते वैल्यूएशन वाले एसेट क्लास में इन्वेस्ट करना होगा। तो इस साल की हमारी चार फंड रिकमेंडेशन ये हैं। ईएलएसएस कैटेगरी में Aditya Birla tax relief 96, large cap category में Axis blue chip, multi cap category में Parag Parikh long term equity fund, small cap category में एक्सिस स्मॉल कैप। अगर अभी तक आपने Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट शुरू नहीं किया है तो आप आज ही बिना कमीशन बिना फी के ग्रो ऐप के थ्रू Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तो ग्रो ऐप का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पे इसे शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि वो भी इस नए साल एक अच्छा इन्वेस्टमेंट डिसीजन ले सकें, अपने पैसे को गलत जगह निवेश ना करें और best mutual funds में उनका पैसा इन्वेस्ट हो। अगर आप इन Mutual Funds में इन्वेस्ट करना डिसाइड करते हैं तो आप लेंगे एक अच्छा फाइनेंशियल डिसीजन। अगर आप इसी तरह और अच्छे फाइनेंशियल डिसीजंस लेना चाहते हैं या कोई फाइनेंशियल क्वेरीज के जवाब चाहते हैं तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सबसे पहले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा सकते हैं। आप मुझसे इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं या फिर आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं या हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और आपकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो, हमें बहुत खुशी होगी आपकी मदद करके, क्योंकि मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया कहना चाहता हूं वन से वन मिलियन तक के सफ़र में साथ देने के लिए। और इसीलिए आपकी कोई भी हेल्प करने में मेरी टीम को बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो feel free to visit our website या फिर हमें फ़ोन करने के लिए। धन्यवाद। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे वीडियोस। तब तक के लिए this is pranjal kamra signing off. Bye bye.